अगर आपके राजा को हंगर स्ट्राइक भूख अर्ताल भी करना पड़े हतायक अतौर के बीच में और बिना खाना खाकर आंदोरन करते करते अगर मेरा जान भी चला जाए मुझे कोई आपत्ती नहीं होगा एटलीस्ट पूरा देश तो बोलेगा कि एक राजा ने अपने लोगों के लिए अपना जान को सेक्रिफाइस किया क्योंकि वो राजा के पास इतना पैसा नहीं था जितना देश का बड़ा बड़ा नीता के पास है उनके पास सेना नहीं था जितना इंडिन आर्मी के पास है लेकिन उसके पास अपने लोगों के लिए इतना प्यार था ति वो नोख खाना नहीं खाके अंशन में बैटकर हंगर स्ट्राइक करके उसने अपने जिन्दगी खतम कर दिया लेकिन अपने लोगों को एक बाद बोला आज मैं नहीं खा रहा हूँ प्रोटेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपके घर में भी खाना आए आज मैं मर रहा हूँ लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि और कोई ती प्रासा हस्पताल में मरे आज मुझे कश्ट है कि कि मैं नहीं चाहता हूँ कि आपकी पिताजी और आपकी माताजी को कश्ट हो आज ये सब जो मैं कर रहा हूँ वो एक दिन इसका फल हमारे नेक्स जेनरेशन को मिलेगा जिन्दगी में इनसान को एक पोजिशन लेना पड़ता है मेरा परसनल जिन्दगी भरबाद हो गया है मेरे पास आज सामने देखने के लिए कुछ नहीं है और अगर मुझे इस दुनिया से जाना है तो मैं जाओंगा लेकिन पहले अपने लोगों को एक बार दिखा के जाना चाहता हूँ कि मैंने आपको कितना प्यार किया बहुत लोग ने मुझे कहा है कि तुरुपरा छोटा है इसके लिए कोई ध्यान नहीं देता तुरुपरा में भी हिंदुस्तानी रहता है पंजाब में भी हिंदुस्तानी रहता है उत्तर प्रदेश में भी हिंदुस्तानी रहता है एक हिंदुस्तानी का कीमत जो महाराष्ट में है, जो उत्तर प्रदेश में है, जो टमिलनाड में है और जो तृप्रा में है, उनका कीमत एक ही होना चाहिए, आप वोड बैंक देखकर किसी का कीमत कम और नीचे करते हैं, हिंदुस्तान में हम सब एक हैं, और तीप्रासा का ज हमारा अधिकार चीना गया है यह जो हमारा आसु है न यह आसु किसी और के आंख से नहीं आएगा यह आसु हमको खुद भाना पड़ेगा यह फाइट कोई हमारे लिए और नहीं करेगा यह फाइट हमको खुद करना पड़ेगा और अगर मरना भी हो तो मैं मरूंगा क्योंकि अगर आज मैं मरा और हमें कुछ मिला तो मेरा नेक्स जनरेशन आपका नेक्स जनरेशन प्राउड़ी बोल सकेगा हाँ प्रदियोद विक्रम मानिके ने हमारे लिए फाइट किया अपना जान दिया लेकिन आज हम जहां भी है उन में उनका कॉंट्रिबूशन था ये मेरी ले कॉंट्टं ती पराशा जाती है गलोगतां